नमस्कार, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के बारे में। इस योजना के बारे में आपने हो सकता है सुना होगा, जननी शिशु सुरक्षा योजना या जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के नाम से इनको जाना जाता है। और इस योजना के अंतर्गत में महिलाओं की फ्री डिलीवरी होती है, चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी हो या फिर सिजेरियन डिलीवरी हो, हर प्रकार की डिलीवरी जो है वो फ्री होती है। साथ में उसको भोजन भी फ्री में दिया जाता है और इसके अलावे बच्चे की भी जो है वो स्वास्थ्य की देखभाल सात आठ दिनों तक जो है वो फ्री में की जाती है। तो इस योजना के बारे में मैं आपको डिटेल सभी बताऊंगा। ये जो आप PDF देख रहे हैं, ये PDF इसी योजना से संबंधित है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप ध्यान से इसे पढ़ भी सकते हैं। इस योजना का मुख्य उद्देश्य है कि जो ज़्यादातर महिलाओं की मृत्यु डिलीवरी प्रसव के समय जो हो जाता है उसे कम करना या बिल्कुल इसको ज़ीरो करना। इस योजना को इसीलिए लागू किया गया है ताकि महिलाओं की जो प्रसव के दौरान मृत्यु होती है उसको कम किया जा सके और इसके अलावे जो बच्चों की मृत्यु होती है, खासकर जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो 28 दिनों तक जो है, या यूँ बोले कि 30 दिनों तक जो है वो उसके लिए सबसे ज़्यादा वो इम्पोर्टेंट दिन होता है। अगर वो 30 दिनों तक अपने आप को अच्छे तरीके से रख लेते हैं तो फिर आगे जो है वो सुरक्षित हो जाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों की जो मौतें होती हैं वो इसी दौरान होती है, यानी वो तकरीबन जो है वो 30 दिनों के भीतर ही हो जाती है। इसीलिए इस योजना का कार्यक्रम यही है, इस योजना का जो उद्देश्य है वो यही है कि बच्चे और महिलाओं की प्रसव के दौरान जो मृत्यु होती है उसको ख़त्म किया जा सके। और हमारे भारत में जो है वो काफ़ी ज़्यादा महिलाओं की मृत्यु हो जाती है। अब यहाँ पर एक आंकड़ा देख सकते हैं, आ, हर साल तकरीबन जो है वो सड़सठ हज़ार महिलाओं की मृत्यु भारत में प्रेगनेंसी से संबंधित कॉम्प्लिकेशन के कारण से होती है और जिसमें और लगभग जो है वो तेरह लाख बच्चों की मृत्यु हो जाती है within one year of birth, यानी एक साल के भीतर जो है वो बच्चे की मृत्यु हो जाती है। और जिनमें से जो है वो नौ लाख बच्चे ऐसे होते हैं जो चार हफ्ते के पहले उनकी मृत्यु हो जाती है, यानी टू थर्ड। आप समझ सकते हैं कितने ज़्यादा बच्चों की मृत्यु होती है इस दौरान। और इसीलिए जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम इसे लागू किया गया है। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ से आप पूरा डिटेल भी प्राप्त कर सकते हैं इसका, आप स्वयं भी पढ़ करके देख सकते हैं। मैं आपको मोटे-मोटे कुछ चीज़ों को बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले बेनिफिट्स की अगर बात करें कि इस योजना में आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, तो सबसे पहली बात फ्री एंड कैशलेस डिलीवरी, यानी बिल्कुल आपको एक भी रुपया खर्च नहीं करना है, फ्री में डिलीवरी होगा प्रेग्नेंट वीमेन के लिए। सिजेरियन डिलीवरी भी फ्री में होगा, सभी प्रकार का दवाइयाँ और अन्य जो जो चीज़ें होगी वो सारी फ्री में आपको दी जाएगी। डायग्नोस्टिक यानी जितने भी प्रकार के खून जांच वगैरह होंगे, ये सारे जितने भी डायग्नोस्टिक टेस्ट होंगे वो सारे फ्री होंगे। इसके अलावे जो है वो जब तक हॉस्पिटल में रहेंगे तब तक जो है वो फ्री डाइट दिया जाएगा, भोजन भी उसको दिया जाएगा। इसके अलावा अगर ब्लड की ज़रूरत पड़ती है, आमतौर पर बहुत सारी महिलाओं को डिलीवरी के समय जो है वो ब्लड की ज़रूरत पड़ती है, वो भी आपको फ्री में दिया जाएगा।
इसके अलावे यूज़र चार्ज भी आपको नहीं देना है, मतलब एक भी रुपया आपको नहीं देना है। Free transport from home to health institution, यानी आपको घर से लेकर के हॉस्पिटल तक पहुंचाने का जो खर्च है वो भी आपको नहीं देना है। इसके अलावे अगर free transport between facility in case of referral, अगर मान के चलिए कि आप अपने जिला के अस्पताल में जाते हैं और वहाँ से आपको रेफ़र कर दिया जाता है किसी बड़े हॉस्पिटल में, तो वहाँ पर भी आपको ट्रांसपोर्टेशन चार्ज यानी यातायात में जो पैसा लगेगा, आप जिस एंबुलेंस वगैरह से जाएंगे उसमें भी किसी प्रकार का कोई खर्च नहीं लिया जाएगा। Free drop black back from institution to home after 48 years hours stay. इसके अलावे अगर आप वहाँ रहते हैं तो फिर वहाँ से जो है वो आपको घर तक पहुँचाया भी जाएगा फ्री में। फ्री ट्रीटमेंट, फ्री दवाइयाँ, फ्री टेस्ट, फ्री ब्लड, हर प्रकार की सुविधाएं जो है वो आपको फ्री में दी जाएगी। कौन इसमें इसका लाभ उठा सकते हैं इस योजना में, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं eligibility. The applicant must be a pregnant women, एक गर्भवती महिला सिर्फ होनी चाहिए और वो किसी सरकारी हॉस्पिटल में एडमिटेड होना चाहिए या एडमिटेड होने योग्य होना चाहिए। यानी कहने का मतलब ये है, जैसे अगर आप चाहें तो किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में अगर मान लीजिए कि गर्भवती महिला को जैसे ही बच्चा होने वाला होता है तो उसको ले जाया जाता है हॉस्पिटल में, तो अगर आपको सिर्फ ये पता चलता है कि नहीं वो अब हॉस्पिटल जाने वाला है तो फिर वैसी स्थिति में वो भी इसके लिए योग्य है। यानी हर प्रेग्नेंट वुमेन जिनको बच्चा होने वाला है, डिलीवरी होने वाला है, वो इसका जो है वो लाभ ले सकते हैं। बस यही दो कंडीशन है कि प्रेग्नेंट वुमेन होना चाहिए होना चाहिए और इसके अलावे किसी सरकारी हॉस्पिटल में जो है वो वो एडमिट होना चाहिए। एक्सक्लूजन्स कोई भी नहीं है, हर महिला जो है वो इसमें लाभ ले सकती है। प्रोसेस क्या है, इस योजना का लाभ आप कैसे उठा सकते हैं, तो देखिए प्रेग्नेंट वीमेन जो भी हैं इसका लाभ उठाने के लिए आप अपने नज़दीकी सहिया से संपर्क कर लें। आपको पता ही होगा कि आपके गांव में डिलीवरी कराने के लिए जो है वो सहिया होती है, तो बस आपको सहिया से कांटेक्ट करना है। सहिया आपको इनसे संबंधित जितना भी कार्य होगा वो सारा कार्य करा देंगे। और कई सारे जगहों पर ऐसा भी होता है कि कुछ पैसे भी आपको मिलते हैं इसमें। अगर मान लीजिए आपका डिलीवरी करा लेते हैं, फिर डिलीवरी करने कराने के बाद जो है वो आपको कुछ पैसे भी इसके अंतर्गत में मिल जाते हैं। तो यानी कुल मिलाकर के अगर देखें तो बहुत बढ़िया स्कीम है। अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आप अगर आपके घर में कोई गर्भवती महिला है जिनको डिलीवरी होने वाली है तो बस आप सहिया से कांटेक्ट में रहिएगा। हर गांव में एक सहिया होती है, आंगनबाड़ी केंद्रों में एक सहिया होती है, तो आप अपने आंगनबाड़ी केंद्र से संपर्क कीजिएगा तो वहाँ से आपको सहिया की जानकारी मिल जाएगी, तो आप जो है वो उनसे संपर्क कर सकते हैं।
क्या कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा? आधार नंबर होना चाहिए, एड्रेस प्रूफ कोई भी एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए, राशन कार्ड होना चाहिए या जननी सुरक्षा कार्ड होना चाहिए। ये तमाम चीज़ें अगर आपके पास हैं तो वैसी स्थिति में जो है वो आप इसका लाभ ले सकते हैं। और साथ में कई सारे जगहों पर जो है वो सिर्फ आधार नंबर, आधार कार्ड से ही जो है वो काम हो जाता है और राशन कार्ड से ही काम हो जाता है। तो आप अपने सहिया से संपर्क कर लीजिए, इसलिए आपको वहीं से सारी जानकारी जो है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से मिल जाएगी कि आपके यहाँ पर कौन सा सिस्टम है। तो आमतौर पर जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है वो यहाँ पर लिखी हुई जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है वो है आधार नंबर, और उसी में आपका एड्रेस भी होता है, तो एड्रेस प्रूफ भी आपका वही हो गया। डोमिसाइल सर्टिफिकेट का मतलब हुआ कि आवासीय प्रमाण पत्र, मतलब फिर वही से आधार कार्ड से ही आपका ये तीनों काम हो जाएगा। राशन कार्ड और जननी सुरक्षा कार्ड तो खैर आपके पास होगा ही, आंगनबाड़ी केंद्रों में अगर आप जो है वो टेस्ट उस्ट कराते होंगे तो आपको एक कार्ड वगैरह देता होगा, तो वो जननी सुरक्षा कार्ड वगैरह आपके पास होगा ही। तो इस प्रकार से वहाँ से आप जो है वो सारा लाभ ले सकते हैं। बहुत ही बढ़िया स्कीम है और इसके अंतर्गत में जो है वो महिलाओं को बिल्कुल फ्री में हर चीज़ दिया जाएगा जो गर्भवती महिलाएं होंगी उनको। और बहुत सारे मेडिसिन्स हैं जो इसमें फ्री दी, दी जाती हैं। कुछ मेडिसिन्स हो सकता है कि उपलब्ध ना हो अगर वो बड़े लेवल का होता है तो, नहीं तो आमतौर पर हर प्रकार की जो है वो यहाँ पर मेडिसिन उपलब्ध है। Blood test, urine test, ultrasonography, ये सारे प्रकार के टेस्ट जो हैं वो आपको फ्री में किया जाएगा। और साथ में कितने दिनों तक जो है वो आपको इसमें फ्री में जो है वो खाना दिया जाएगा, तो अगर नॉर्मल डिलीवरी होता है तो महिलाओं को तीन दिनों तक जो है वो फ्री में खाना भी दिया जाएगा। और अगर सिजेरियन डिलीवरी होती है तो वैसे स्थिति में सात दिनों तक महिला को फ्री में खाना दिया जाएगा। और इसके अलावा कोई एप्लीकेशन फ़ी है क्या इसमें? No, the entire application process is completely free of cost, यानी टोटल का टोटल जो ये योजना है ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी प्रकार का कोई चार्जेस नहीं इसमें लगेंगे। और क्या इसमें जुड़वा बच्चे अगर होंगे तो भी ये इस, इसका लाभ ले सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, जुड़वा बच्चे अगर हों तो भी इसका लाभ लिया जा सकता है। I was admitted into the public health facility when I was eight month. क्या जब आठवें महीने में अगर आप हैं और उसी समय अगर आप हॉस्पिटल में भर्ती हो जाते हैं तो क्या आप इसका लाभ ले सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल इसका लाभ ले सकते हैं। तो ये था इस योजना से संबंधित डिटेल। उम्मीद करते हैं कि आपको इस योजना का डिटेल जो है वो मिल गया होगा। और अधिक जानकारी के लिए आप अपने जो है वो सहिया से संपर्क कर सकते हैं, जहां से आपको जानकारी मिल जाएगी। यहाँ चेक एलिजिबिलिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, जिसमें कहा गया कि क्या आप फीमेल हैं, क्या आप प्रेग्नेंट हैं और क्या आप किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में भर्ती हैं। अगर हैं तो वैसी स्थिति में आप जो है वो एलिजिबल हैं जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत में। तो इसीलिए आप जो है वो अगर आपके घर में इस प्रकार से कोई भी आ, महिला है जिनको डिलीवरी होने वाली है तो आप निश्चित ही इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही बेहतरीन स्कीम है, जिसके अंतर्गत में बिल्कुल फ्री में डिलीवरी होगा, एक भी रुपया आपको किसी को देना नहीं है, जरा सा भी खर्च नहीं होगा।
उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको इस योजना के बारे में पूरा पूरी जानकारी मिला होगा और ये जानकारी का जो डिटेल्स है मैं आपको गवर्नमेंट के वेबसाइट से दिखा दे रहा हूँ, ताकि आप जो है वो ज़रा सा भी ये ना समझें कि कोई फर्जी चीज़ें हैं। अब मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, ये PDF का भी और साथ में इस वेबसाइट का भी, जहाँ से आप इसकी जानकारी को पुनः अपने स्तर से पढ़ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी प्रकार से अन्य बेहतरीन योजनाओं के लिए हमारे चैनल से जुड़े हुए रहिए। सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।